किडनी बीमारी पता करने के लिए कौन सी जांचें करवाएं, कौन सी जांचों से पता चलेगा किडनी ख़राब है कि नहीं है। तो किडनी की अगर बीमारी आपको पता करना है तो एक Kidney function test होता है ब्लड में, जिसमें urea, creatinine और यूरिक एसिड का लेवल देखा जाता है और साथ में कई बार सोडियम पोटेशियम का लेवल। तो किडनी ठीक है कि नहीं है तो urea, creatinine, uric acid जो Kidney function test के नाम से होता है उसमें से पता चल जाएगा। चार पाँच सौ की जाँच है। और सोडियम पोटेशियम का लेवल भी करा सकते हो, वो इलेक्ट्रोलाइट नाम से होता है, उससे भी किडनी के बारे में जानकारी मिलती है। इसके अलावा यूरिन में आप जांच कराएंगे, रूटीन जांच, जिसमें कि शुगर के बारे में पता चलता है यूरिन में आ रही कि नहीं, protein आ रहा है कि नहीं, यूरिन में पस सेल्स है कि नहीं, आरबीसी है कि नहीं। तो यूरिन रूटीन microscopy होती है, उससे किडनी के बारे में पता चलता है। और यूरिन माइक्रो अल्बुमिन और ACR रेशियो होता है, अल्बुमिन creatinine रेशियो, ये अलग टेस्ट होता है, यूरिन से ही होता है, वो अर्ली kidney damage के बारे में बताता है। तो यूरिन में ये दो तरह की जाँचें हैं, उससे पता चलेगा। इसके अलावा सोनोग्राफी की जांच बहुत महत्वपूर्ण टेस्ट है। Kidney damage है कि नहीं है, किडनी की साइज़ के बारे में, कोई उसमें पथरी है, कोई स्टोन है, किडनी छोटी हो गई है, बड़ी हो गई है, सिकुड़ गई है, उसके अंदर किसी तरीके का कोई सिस्ट फार्मेशन है, कोई डायलेट हो रही है, उसके कार्टेक्स मेडुला में किस तरह का इकोजेनिसिटी है, वो सोनोग्राफी से पता चलता है। और कलर डॉपलर भी करा सकते हैं, जिसमें जो ब्लड सप्लाई है, रीनल आर्टरी वेंस के बारे में पता चलता है। तो सोनोग्राफी की जांच है, तो वो भी करवाई जा सकती है। इसके अलावा एक DTPA scan होता है जो GFR वगैरह बताता है कि कितना किडनी फ़िल्टर करती है, फिल्ट्रेशन को मेजर कर सकते हैं। तो सोनोग्राफी की जांच है, यूरिन की जांच है, ब्लड की जांच से kidney damage है कि नहीं ये पता चलेगा। और इसके अलावा जो किडनी के पेशेंट्स हैं, इस्टेब्लिश हैं कि उनका urea creatinine बढ़ा हुआ रहता है, उस केसेस में फिर काफ़ी सारा ब्लड पैरामीटर है जो रेगुलर आपको कराना पड़ेगा छः महीने में, एक साल में, जिसमें से हीमोग्लोबिन की जांच है, क्योंकि किडनी पेशेंट में हीमोग्लोबिन का कम होना एक कॉमन बात है, एरिथ्रोपोइटिन कम होने के कारण। इसके अलावा कैल्शियम की जांच है, पीटीएच की जांच है, फास्फोरस की जांच है, बाइकार्बोनेट की जांच है, urea creatinine की जांच है। तो अगर किसी को इस्टेब्लिश किडनी बीमारी है तो ये कुछ टेस्ट हैं जो रूटीन में करवाए जाते हैं ताकि शरीर में कुछ कम ना होने पाए। स्पेशली पोटेशियम की बात करें, कैल्शियम की बात करें, पीटीएच की बात करें, हीमोग्लोबिन की बात करें। लेकिन किसी को kidney damage है कि नहीं, अगर टेस्टिंग की बात करें, पता करना है तो सोनोग्राफी की जांच है, यूरिन में रूटीन microscopy में protein शुगर की जांच है। इसके अलावा माइक्रो अल्बुमिन कराया जा सकता है और urea creatinine और यूरिक एसिड जो ब्लड में होता है। तो ये आपका लगभग हज़ार से पंद्रह सौ रुपये की जांच है जो किडनी कितनी सही है नहीं है, क्या कितना काम कर रहे हैं उसके बारे में आपको पता चल जाएगा।